जब कुकर शिकारियों के लगाए फंदे में फसा था तो शिकंजे ने उसकी नर्फ को कुछ ऐसे काट दिया था कि हमेशा उसका पीनस बाहर रहता था जब हमने उसके शिकंजे को काटा तो हमने देखा कि घाव इतना गहरा था कि उसकी बहुत सी नसे कट चुकी थी हम उसकी नसों को हेल्डी करने के लिए जो भी दवाई दे रहे थे वो कामयाब नहीं हो रही थी ऐसे में अब हमारे पास एक ही रस्ता बचा था उसके पीनस की सर्जरी सर्जरी में तो हमने सिर्फ दो छोटे टाके लगाए पर इसका इंतजार काफी लंबा था इन दो हफ्तों में उसके रहे से घाव भी पूरी ज़रा भर गए हमने उसके स्यूचर काटे और हमारी सर्जरी बिल्कुल सक्सेस्फुल रही थी कोकर खुश किस्मत था कि हमाचल में ऐसे फंदे में फसा ना कि चीन, नागा, लैंड या किसी और ऐसी जगा जहां पे कुत्तों को भी खाया जाता है लोगों का कहना है कि जिन जानरों को पैदा ही खाने के लिए किया जाता है उनको खाने में क्या गलत है और इसलिए कहीं कुत्ते उबल रहे हैं और कहीं मुर्गे भन रहे हैं